प्रदेश के हापड में दो पक्षों के बीच हुए पत्थराव के एक मामले में पुलिस ने फरार चल रहे चार आरोपियों पर दस-दस हजार रुपए का इनाम गोशित कर दिया। दो दिन पहले मामूली कहा सुनी के बाद दो पक्षों के लोग आमने सामने आ गए थे। दस-दस हजार रुपए का इनाम गोशित कर दिया गया। साथी पुलिस ने लोगों से इनामी आरोपियों की सूचना देने की अपील की ताकि उन्हें गिरपतार किया जा सके। प्रदेश के हापड में दो पक्षों के बीच हुए पत्थराव के एक मामले में पुलिस ने फरार चल रहे चार आरोपियों पर दस-दस हजार रुपए का इनाम गोशित कर दिया। लेकिन थोड़ी देर बाद वहां के हालात बेकाबू हो गए क्योंकि कहाल सुनी के बाद दोनों पक्षों के लोगों ने एक दूसरे पर पत्थराव शुरू कर दिया। दो दिन पहले हुए इस बवाल के कुछ वीडियो भी सामने आए। इनमे एक वीडियो में दोनों पक्षों के लोग एक दूसरे पर पत्थर फेंकते नजर आए। इसी तरह के एक दूसरे वीडियो में कुछ लोग हाथों में डंडे और पत्थर लेकर जाते दिखे। इसी प्रदेश के हापड में दो पक्षों के बीच हुए पत्थराव के एक मामले में पुलिस ने फरार चल रहे चार आरोपियों पर दस-दस हजार रुपए का इनाम गोशित कर दिया। दो दिन पहले मामूली कहा सुनी के बाद दो पक्षों के लोग आमने सामने आ गए थे। पक्षों के बीच हुए पत्थराव के एक मामले में पुलिस ने फरार चल रहे चार आरोपियों पर दस-दस हजार रुपए का इनाम गोशित कर दिया। प्रदेश के लोग एक दूसरे पर पत्थर फेंकते नजर आए। इसी तरह के दूसरे वीडियो में कुछ लोग हाथों में डंडे और पत्थर लेकर जाते दिखे। इसी वीडियो के एक दूसरे हिस्से में दो महिलाएं भी लड़ती दिखाई दी। बवाल के बाद पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफतार कर जेल भेज दिया जिबकि फरार चार आरोपियों पर दस दस हजार उपए का इनाम घोशित कर दिया गया। साथी पुलिस ने लोगों से इनामी आरोपियों की सूचना देने की अपील की ताकि उन्हें गिरफतार किया जा सके। साथी पुलिस ने लोगों से इनामी आरोपियों की सूचना देने की अपील की ताकि उन्हें गिरफतार किया जा सके।